इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Hetha Tulsi Giloy Gaumutra Ark हेथा गिर, साहीवाल और थारपारकर गायों के अपने झुंड का प्रबंधन करता है, जहां गायों का जीन और ब्रुसेला के लिए परीक्षण किया जाता है। जैविक रूप से उगाई गई हाइड्रोपोनिक्स घास, गाजर, गन्ना और अन्य मौसमी चारा बछिया, गाय और बैल को खिलाया जाता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, देशी गायों से ही होता है। दो, गायों में कोई अतिरिक्त हार्मोन नहीं होते हैं। तीन, तुलसी और गिलोय के साथ गौमूत्र का संयोजन कई स्वास्थ्य संबंधी चिंताओं को दूर करने में मदद कर सकता है। चार, गिलोय रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने में मदद कर सकता है। पाँच, यह अस्थमा, पुराने बुखार और अन्य श्वसन विकारों को प्रबंधित करने में मदद कर सकता है। छः, इसमें एंटी एजिंग गुण होते हैं और पिंपल्स और डार्क स्पॉट्स को कम करने में मदद कर सकते हैं। सात, ये शुद्ध गौमूत्र आर्क डिस्टिल्ड गोमूत्र है, जिसमें तुलसी और गिलोय के साथ कोई रासायनिक पदार्थ या प्रिजर्वेटिव नहीं है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।